दोस्तों, झारखंड चुनाव में पांच ऐसे सियासी धुरंधर हैं जिनकी साख दांव पर है, मतलब राजनीतिक भविष्य दांव पर लगा है। आज उन्हीं चेहरों पर बात करूंगी। नमस्कार, मैं हूं शिवानी पांडे और आप मेरे साथ देख रहे हैं ulta chasma uc। इस लिस्ट में पहले नंबर पर है Hemant Soren. Hemant Soren झारखंड के मुख्यमंत्री हैं। 2019 के चुनाव में Hemant Soren ने ही BJP को सत्ता से बेदखल किया था। ऐसे में उनके सामने चुनौती है सत्ता में बने रहने की। हालांकि जिस तरह से Hemant Soren ने पिछले पांच सालों में काम किया है, उसे देखकर और चुनावी मिजाज को समझकर लग रहा है कि BJP लड़ाई को जितना आसान समझ रही है उतनी आसान है नहीं। 28 सीटें ऐसी हैं जो आदिवासी रिजर्व हैं और Hemant Soren आदिवासियों के लिए झारखंड डोमिसाइल बिल और सरना धर्म कोड पास करा चुके हैं, लेकिन अभी तक यह बिल केंद्र सरकार के ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ है, जिसको मुद्दा बनाकर सीएम सोरेन दांव खेल रहे हैं। Hemant Soren बरहेट से चुनावी मैदान में हैं और अपना नामांकन भी कर चुके हैं। कई ऐसी योजनाएं हैं जो गेम चेंजर साबित हो सकती हैं, जैसे पेंशन योजना, मैया सम्मान योजना, सेवाओं की डोर स्टेप डिलीवरी। अपने इन्हीं कामों को लेकर Hemant Soren जनता की अदालत में हैं। दूसरे नंबर पर हैं Kalpana Soren. दस महीने पहले तक Kalpana Soren की पहचान सिर्फ इतनी थी कि वो शिबू सोरेन की बहू हैं, Hemant Soren की पत्नी हैं। लेकिन 30 जनवरी 2024 के बाद झारखंड की राजनीति में कुछ ऐसा हुआ कि हाउसवाइफ Kalpana Soren नेता बन गई। परिवार, पति, पार्टी और पॉलिटिक्स, इन चारों में ऐसा संतुलन बनाया कि बड़े-बड़े सियासी सुरमाओं की हालत खराब हो गई। हेमंत जेल में थे और लोकसभा चुनाव में Kalpana Soren झारखंड में इंडिया गठबंधन का चेहरा थी। झारखंड में इंडिया के खाते में पांच सीटें आई, जिसका क्रेडिट भी कल्पना को ही जाता है। लोकसभा चुनाव के प्रचार के साथ साथ कल्पना ने गांडेय सीट से विधानसभा उपचुनाव लड़ा और जीती भी। एक बार फिर Kalpana Soren गांडेय से प्रत्याशी हैं और उनके सामने BJP ने मुनिया देवी को उतारा है। Kalpana Soren अब तक 120 से ज्यादा जनसभाएं कर चुकी हैं और लगातार वो Hemant Soren को मजबूत कर रही हैं। एक बात तो बिल्कुल साफ है कि अगर झारखंड में महागठबंधन की जीत हुई तो जीत की नायक Kalpana Soren ही होगी। दोस्तों, अगला नाम है Babulal Marandi का। BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं। इन्होंने अपनी पार्टी JMM को BJP में विलय कर दिया था। झारखंड के पहले सीएम रहे हैं। इस चुनाव में ये धनवार सीट से BJP के प्रत्याशी हैं। खुद को सीएम फेस मानते थे, लेकिन Champai Soren के आने के बाद से बड़े कमजोर हो गए हैं। मरांडी लोकसभा चुनाव में भी कोई करिश्मा नहीं कर पाए थे। आदिवासी आरक्षित सीटों पर BJP हार गई थी। अब आज ये बड़ा सवाल है कि मरांडी इस चुनाव में BJP के लिए कौन सा करिश्मा कर पाएंगे, और उससे भी बड़ा सवाल ये कि क्या खुद जीत पाएंगे या इनका भी मामला खटाई में रहेगा। अब बात दोस्तों उनकी जो हेमंत का साथ छोड़कर BJP में आ गए। आप बिल्कुल सही समझे, मैं Champai Soren की बात कर रही हूँ। दिशोमा गुरु शिबू सोरेन के चेले और जिनको कोल्हान टाइगर कहा गया, वो चंपाई BJP में आने के बाद से ही सन्नाटे में है। हालांकि लड़ झगड़ के मिन्नतें करके अपने और अपने बेटे के लिए टिकट तो ले आए, लेकिन दोनों जीत पाएंगे इसमें भी अभी डाउट है।
Champai Soren को सरायकेला से और उनके बेटे बाबूलाल सोरेन को घाटशिला से मैदान में उतारा गया है। आखिर में दोस्तों बात करूंगी Himanta Biswa Sarma की। असम के मुख्यमंत्री हैं और BJP ने इनको झारखंड में सह प्रभारी बनाया है। इनकी जिम्मेदारी है कि दूसरे दलों के नेताओं को तोड़ो और BJP में लाओ और चुनाव को मुद्दों से भटकाकर हिंदू मुस्लिम के एंगल पर ले जाओ। फिलहाल इनको इस काम में बहुत कामयाबी नहीं मिल पाई है। BJP को लगता है कि हिमंता झारखंड जितवा देंगे, लेकिन खुद हिमंता को शायद खुद पर विश्वास नहीं है, क्योंकि झारखंड का मुकाबला बहुत तगड़ा है। दोस्तों अब ये तो 23 नवंबर को ही पता चलेगा कि झारखंड किसका साथ देगा, किसे कुर्सी देगा, किसे नकार देगा। लेकिन एक बात तो बिल्कुल साफ है कि 23 नवंबर को इन नेताओं पर भी लोगों की निगाहें टिकी रहेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।
क्या पुलिस प्रशासन आपकी नहीं सुन रहा? गुंडे माफियाओं से भी है परेशान। अगर समस्या है तो बताइए, सिस्टम की प्रताड़ना को गुप्त रोग मत बनाइए। जनता का मुकदमा विद pragya mishra. अपनी समस्या हमें ईमेल करें या व्हाट्सएप पर भेजें। समस्या की गंभीरता के आधार पर आपको ulta chasma uc के स्टूडियो बुलाया जाएगा। Ulta chasma uc जनता की भलाई के लिए pragya mishra जी द्वारा स्थापित एक चैनल है। हमारे पास संसाधन सीमित हैं, लेकिन समाज की भलाई का जज्बा असीमित है। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारा आर्थिक सपोर्ट करें और स्क्रीनशॉट जरूर भेजें, जिससे हम आपका आभार व्यक्त कर सकें और असल में उस आम जनता का मुकदमा लड़ सकें जिसकी कोई नहीं सुनता।